हाँ नमस्कार किसान भाइयों, मैं विकास शर्मा एक नई वीडियो के साथ आया हूँ। हमने क्या है कि गांव कोटड़ा में शेखर जी हमारे, इनका हमने नेट हाउस लगाया था 2000 स्क्वायर मीटर के अंदर। और हमने क्या की यहाँ पे एक अलग आर एन डी की थी, एक अलग एक्सपेरिमेंट किया था। यहाँ पे हमने जो वी फाइव नेट हमारा, जो वाइट कलर में हम मोस्टली यूज करते हैं, हमने यहाँ पे ना black colour का यूज किया था कि इसका रिजल्ट क्या आएगा। अब यहाँ पे हमने आर एन डी करके देखी थी, उसमें रिजल्ट ये था कि ये चार से पाँच डिग्री टेम्परेचर मेंटेन करता है। बाकी इसके क्या रिजल्ट रहे, ये हमारे शेखर जी हैं, ये पूर्व सरपंच जी हमारे कोटड़ा से, यही बताएंगे कि क्या फ़र्क रहा था। से, शेखर जी एक बात बताओ, जो आपने इससे पहले कौन सी फसल ली थी?
नमस्कार। हाँ जी सर। मैं खीरा के लिए सर, मल्टी स्टार खीरा।
खीरे की ली थी मल्टी स्टार। अब आपने फसल ले रखी है, इसमें ये लगाई है ब्रोकली, ये कब लगाई थी आपने?
हाँ जी। ब्रोकली जी। हाँ ये ब्रोकली मैंने अभी चार पाँच दिन पहले लगाई है जी।
अच्छा जी, आपने जो खीरे की फसल ली थी वो कब लगाई थी आपने?
हाँ जी। मैं खीरा की फसल लगाई थी सर, मैंने अप्रैल में लगाई थी, दस ग्यारह अप्रैल को 2022 को।
अच्छा, दस ग्यारह अप्रैल को। उसमें क्या प्रोडक्शन निकली?
मेरा सर ये आधा एकड़ में लगा हुआ है, मेरे उसमें लगभग लगभग ढाई सौ क्विंटल के आसपास निकला सर मेरा उसमें।
ढाई सौ क्विंटल के आसपास निकला था।
हाँ।
ये चली कब तक थी?
ये चली मेरी जुलाई तक चली है सर, पूरी जुलाई तक चली है। अप्रैल में मैंने लगाई थी, जुलाई तक चली है सर ये।
अच्छा जी, कोई मतलब उसमें कोई प्रॉब्लम इशू तो नहीं था कोई?
नहीं, कोई इशू नहीं सर, थोड़ी मोटी बीमारी आई थी, बाकी मैंने वो कंट्रोल कर ली थी, दवाई वगैरह डॉक्टर से पूछ के, बाकी कोई इतनी बड़ी मेजर प्रॉब्लम नहीं आई मेरे को सर इसमें।
तो हाइट क्या ली थी उसने फसल ने?
हाइट उसकी सर लगभग लगभग साढ़े आठ आठ साढ़े आठ फुट हो गई थी बेल की।
साढ़े आठ फुट के आसपास थी।
हम्म।
किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं कि जब हम अप्रैल महीने में लगाते हैं, लेट अप्रैल लगाते हैं, अप्रैल मंथ में लगाते हैं, उसमें तो थोड़ा सा हीट बन जाती है। और वो हीट में जो अप्रैल मंथ में बहुत सारे फार्मर थे हमारे, उन्होंने तब क्रॉप लगाई थी ना, वायरस की प्रॉब्लम थी लोगों के जब औरों ने लगाई थी। लेकिन वी फाइव ब्लैक के, के अंदर ऐसा नहीं मिला, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर मेंटेन था और जिससे यहाँ पे वायरस की कम प्रॉब्लम थी। और ये हमारे फार्मर जी बता रहे हैं खुद से कि इनकी ढाई सौ क्विंटल के, के आसपास फसल हुई थी। तो जाहिर है कि टेम्परेचर मेंटेन में गर्मियों के दिन जब अप्रैल मंथ में हम अगर क्रॉप लगाते हैं, टेम्परेचर मेंटेन करते हैं, तो जाहिर है कि फसल इसमें अच्छी होती है। जो बीमारियों का कारण बनता है वो कुछ न कुछ हद तक कम होता है। Thank you.